हेलो एवरीवन, मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, आप खुद बताओ एक बार कि आपके चैनल पे Views increase क्यों नहीं हो रहे हैं, आपकी वीडियोस पे कम Views क्यों आ रहे हैं? क्या YouTube आपको सपोर्ट नहीं करता है, या ऑडियंस आपको वॉच नहीं करती है, या ज्यादा लोग आपकी Video पे कमेंट नहीं करते हैं? आप एक बार खुद से ये क्वेश्चन अपने दिमाग में सोचो। तब तक मैं आपको है ना एक बेस्ट तरीका बताऊंगा आपको अपने चैनल पे Views increase करने का। यहां पे आपको थंबनेल पे रिजल्ट तो दिख ही रहा होगा, पहले कितने Views थे, बाद में कितने Views हुए, और ये सारा का सारा मेथड है ना फोर स्टेप्स का है। बस ये चार स्टेप्स करने हैं, पूरा प्रैक्टिकल मेथड बताऊंगा भाई। YouTube studio open करके, हर Video को ओपन करके आपको सारी चीजें बताऊंगा, कहां से कौन सी सेटिंग ठीक करनी होती है, कहां पे कौन सी ट्रिक लगा सकते हैं, कहां पे आप और दूसरे YouTube channels का यूज करके अपने चैनल पे Views बढ़ा सकते हो। बहुत सारे YouTube tips देने वाले बंदे भी हमारे चैनल की वीडियोस यूज करके अपने Views बढ़ाते हैं, हम वो वाली चीज भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे, क्योंकि जो लोग अपने Views बढ़ा रहे हैं, जो YouTube पे Views बढ़ाने की बात करते हैं, तो हम क्यों ना आपको वो चीज बताएं कि आप भी अपने Views बढ़ा पाओ उसी तरीके से जिन तरीकों का वो लोग यूज करते हैं। तो भाई चार स्टेप्स का सिंपल प्रोसेस है, बहुत ही स्मॉल चेंज आपको अपने YouTube channel में करने पड़ेंगे, और इन स्मॉल चेंजेस के जो रिजल्ट आएंगे ना आपको, वो रिजल्ट इतने अच्छे रहेंगे कि बहुत ज्यादा ऑडियंस आपको पसंद करने लग जाएगी, ज्यादा ऑडियंस आपके वीडियोस को देखने लग जाएगी, ज्यादा Views आएंगे, ज्यादा कमेंट्स आएंगे, ज्यादा अर्निंग होगी। कम Views आते हैं, एक दिन मेहनत करके, दो दिन मेहनत करके कोई बच्चा, कोई स्टूडेंट, कोई घर पे हाउस वाइफ अपनी एक YouTube video upload करती है और उस Video को अपलोड करने के उसको दो दिन का टाइम लगा, दो दिन उसने पूरी मेहनत करके उस Video को बनाया और उस Video पे Views देखे, अपलोड करने के बाद बीस Views आए। कहां पे गलती हो रही है, क्या चीज हमें सही करनी चाहिए, सारी चीजें इस Video में मिलने वाली हैं। Video को लास्ट तक देखना है, पूरे के पूरे स्टेप्स के बारे में बात करेंगे, बिल्कुल आसान भाषा में सारी चीजें समझाऊंगा। अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो और इस Video को लाइक कर दो, क्योंकि यार जबरदस्त इंफॉर्मेशन आपको मैं प्रोवाइड करता रहता हूं। अब देखो पहले स्टेप के ऊपर आते हैं हम। पहली क्या चीज आपको चेंज करनी है, कहां से आपको वो चीज कंफर्म कर लेनी है। आपको YouTube studio आपको ओपन करना है। YouTube studio में आपको सब कुछ दिखता है, क्रोम ब्राउजर में आप ओपन कर सकते हो। यहाँ पे देखो आप लोगों ने कितने बढ़िया बढ़िया कमेंट किए हुए हैं। यहाँ पे इन्होंने चैनल ही आज बनाया है। यहाँ पे इस भाई के भी Views नहीं बढ़ रहे हैं। भाई इस भाई को मैं प्रदीप भाई को बोलना चाहूंगा कि भाई आपके Views बढ़ जाएंगे, आप इन सिंपल चार मेथड्स का यूज करना। पहले मेथड के ऊपर आते हैं, आपको अपने YouTube channel की सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अपने YouTube channel की सेटिंग पे क्लिक करोगे ना, आपको बहुत सारी चीजें दिखती हैं। आपको दिखता है कि आपकी जो करेंसी है वो क्या होनी चाहिए, इसका Views के साथ कोई रिलेशन नहीं है भाई, इसको हटा देते हैं। उसके बाद ये सेकंड स्टेप आता है। यहां पे क्या होता है ना, आपकी कंट्री ऑफ रेजिडेंस होती है। अगर आप अपनी कंट्री चूज नहीं करोगे ना तो YouTube कहीं ना कहीं आपके वीडियोस को सही लोगों तक नहीं पहुंचाएगा। तो सबसे पहले तो आपको अपनी कंट्री चूज कर लेनी है, इंडिया कंट्री चूज करनी है और कीवर्ड्स में अपने चैनल का नाम डाल देना है। अगर आप और भी कीवर्ड्स ऐड करना चाहते हो तो आप अपने चैनल के नाम के साथ साथ यहाँ पे ऐसे कीवर्ड्स भी ऐड कर सकते हो ना जो आपके चैनल से रिलेटेड हैं। जैसे मेरे चैनल से रिलेटेड क्या कीवर्ड्स हैं, गेट more views की भाई views kaise badhaye, सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाएं, यूट्यूब की नई अपडेट्स क्या है, YouTube Channel को मोनेटाइज कैसे करें, ये सारे कीवर्ड्स भी मैं ऐड कर सकता हूं। आप भी इसी तरीके से अपने सारे इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अब आपको जो नेक्स्ट चीज चेंज करनी है ना, वो क्या करना है, अपलोड डिफॉल्ट्स में जाना है। अपलोड डिफॉल्ट क्या होता है कि जब भी आप अपनी यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हो तो आपके चैनल की कैटेगरी क्या रहेगी, आपके चैनल पे क्या टैग्स डले हुए आएंगे, वो सारी चीजें डिफाइन होती हैं। तो आप अपने एक डिस्क्रिप्शन डिफाइन कर सकते हो कि भाई ये डिस्क्रिप्शन मेरी हर वीडियो में जाएगा। जैसे मैंने क्या कर रखा है कि भाई मेरे सब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए यहां पे ये लिंक है, इसको ऐड कर लो। उसके बाद ये चीज कभी भी मिस नहीं करनी है, अपनी जो बाकी वीडियोस है ना उनका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में जरूर लगाना है, ताकि आपकी कोई एक वीडियो देखे ना उसके बाद आप अपने व्यूअर को बोल पाओ यार डिस्क्रिप्शन में और भी वीडियोस का लिंक है, वहां पे भी आप क्लिक करके मेरी दूसरी वीडियोस देख सकते हो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है। लेकिन इस वीडियो को अभी देखते रहो यार, अभी इधर उधर नहीं भागना है। उसके बाद आप अपने सोशल मीडिया के लिंक लगा सकते हो, Instagram, फेसबुक, टेलीग्राम, ट्विटर, जिस भी चीज का लिंक लगाना चाहे वो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। उसके बाद आपको स्टार्टिंग में अपनी विजिबिलिटी जो है ना, अपलोड डिफॉल्ट्स की विजिबिलिटी, वो अनलिस्टेड ही रखनी है। अब ये सेटिंग आपको तभी शो होगी जब आप वीडियो अपलोड करोगे अपने डेस्कटॉप से। अगर आप मोबाइल से वीडियोस अपलोड कर देते हो ना, ये सारी चीजें नहीं दिखेंगी। अगर आप अपने क्रोम ब्राउजर से अपलोड करते हो तो आपको ये सारी चीजें सेटिंग्स पहले से ही आ जाएंगी, लेकिन ये आप सेटिंग पहले करके रखो, अपलोड डिफॉल्ट जरूरी होता है। अनलिस्टेड क्यों चूज कर रहे हैं ना हमें, जब भी आप अपनी यूट्यूब वीडियो को अपलोड करो ना भाई, जब तक वो प्रोसेसिंग में रहती है कि हाँ भाई ये 20% प्रोसेस हो चुकी है, 30% प्रोसेस हो चुकी है, तब तक आपको उसको पब्लिक पे जाना ही नहीं है। उसको अनलिस्टेड रखो, एक दो घंटा अनलिस्टेड रखो, उसके बाद पब्लिक करो, ताकि यूट्यूब को भी समझ में आ जाए आपकी वीडियो किस बारे में है, किस टॉपिक के बारे में है। उसके बाद आप अपने अपलोड डिफॉल्ट्स में टैग अगर यूज करना चाहते हो तो अपने चैनल से रिलेटेड करो, बाकी टैग्स कुछ भी डालना नहीं है। एडवांस सेटिंग की अगर मैं बात करूं ना, आपको हरदम ये वाली चीज बहुत ज्यादा यूजफुल रहती है यार, ये कि मैं अपनी वीडियो का लैंग्वेज हरदम चूज करता हूं कि भाई मैं जिस भाषा में बोल रहा हूं, अगर आप मराठी में बोलते हो, राजस्थानी में बोलते हो, गुजराती में बोलते हो, तो यहां पे है ना चूज करना है कि मेरी वीडियो की लैंग्वेज क्या है। अगर आप उड़िया में बोलते हो, उड़ीसा के हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं। अब वीडियो लैंग्वेज क्या है, हिंदी चूज की है हमने। यहां पे आपको क्या चूज करना है ना, कैप्शन सर्टिफिकेट, यहां पे आप चूज कर सकते हो this content has never aired on television in US, कि भाई यूएस में कभी भी हमारी वीडियो एयर नहीं हुई है। उसके बाद टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज में आप क्या चूज कर सकते हो, अगर आप अपनी वीडियो में इंग्लिश टाइटल डालते हो ना, इंग्लिश हिंदी मिक्स डालते हो, तो आप इंग्लिश इंडिया ही चूज कर सकते हो और आपको ज्यादा कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है। भाई '2nd Step समझते हैं, और '2nd Step में हम समझेंगे कि हमें डिस्क्रिप्शन में और अपनी वीडियो के टैग्स में क्या डालना चाहिए। मैं आपको बताऊं ना, डिस्क्रिप्शन का बहुत ही बड़ा रोल रहता है एक Video के मेटा डेटा के लिए, एक न्यू चैनल के लिए, क्योंकि एक जब भी एक नया YouTube channel होता है ना तो YouTube के पास एक ऑडियंस नहीं रहती है कि हाँ भाई इस चैनल को कौन लोग देखेंगे, कौन लोग पसंद करेंगे, तो मैं इस चैनल को सबसे पहले भेजूं किसके पास। तो उसके लिए क्या यूज होता है, Video का मेटा डेटा। मेटा डेटा क्या होता है, यहां पे आपको जो डिस्क्रिप्शन दिखता है कि भाई Video किस बारे में है, उसका डिस्क्रिप्शन लिखा है हमने। उसके बाद नीचे टैग्स रहते हैं कि हमने टैग्स भी डाले हैं कि उसमें उस Video को किस किस तरीके से लोग सर्च करके उस Video के ऊपर आ सकते हैं। यहां पे आप देखो, जब भी हम अपनी Video का टाइटल डालते हैं ना, टाइटल में आपको क्या ट्राई करना है कि आपका टाइटल 70 कैरेक्टर से कम का रहे, ज्यादा लंबा टाइटल मत डालो यार, 70 कैरेक्टर से कम का डालोगे ज्यादा लोगों तक पहुंचेगी आपकी Video. उसके बाद क्या है ना, आपकी Video का जो डिस्क्रिप्शन रहता है हमारी Video का, उसमें आप ज्यादा लिख सकते हो। जैसे यहाँ पे तो 100 की ही लिमिट है कि भाई 100 कैरेक्टर ही लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है 5000 की लिमिट रहती है, भाई 5000 तक लिख सकते हैं। लेकिन आपको अपनी Video के स्टार्टिंग में क्या करना है ना, उस Video के बारे में लिखना है। जैसे हमारी ये Video किस बारे में थी, मोनेटाइजेशन की न्यू अपडेट के बारे में थी। तो इस न्यू अपडेट के बारे में हमने Video बनाई, YouTube monetisation 2023 न्यू अपडेट। अब ये कीवर्ड वहां पे जब मैंने YouTube पे सर्च किया ना, YouTube monetisation 2023, तो न्यू अपडेट भी मेरे को एक कीवर्ड मिला, मैंने उसी कीवर्ड को यहां पे ऐड कर दिया। उसके बाद आप लोग ही सर्च करते हो how to complete 4K hours watch time, ये भी लोग सर्च करते हैं, तो इस कीवर्ड को भी हमने यूज किया। मतलब लोग जिस भी आपका टॉपिक है, जो भी आपका टॉपिक है, जिस भी टॉपिक के ऊपर आप Video बना रहे हो, उससे रिलेटेड कोई भी कीवर्ड अगर बंदे सर्च करते हैं तो उसको आप अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर सकते हो। भाई कोमा लगा लगा के पूरा लाइन बाय लाइन नहीं लिखना है, आपको इस तरीके से पूरी लाइन बना के लिखनी है। ये एक बेस्ट तरीका है। अब देखो यार, टैग्स अगर आपको ढूंढने हैं ना तो आपको एक सिंपल तरीका बताता हूं, बिल्कुल बेस्ट तरीका। अगर आप बिगिनर हो ना तो आप इस तरीके से अपनी Video का टैग ढूंढ सकते हो। रैपिड टैग्स एक वेबसाइट है, उस वेबसाइट पे जाना है, यूज टूल फॉर फ्री कर देना है और यहां पे सिंपली टाइप कर देना है। जैसे हमारा टॉपिक है यूट्यूब न्यू अपडेट, तो हमने क्या कर दिया, यूट्यूब न्यू अपडेट टाइप कर दिया। न्यू अपडेट टाइप करते ही हमने यहाँ पे एंटर किया, यहाँ पे बहुत सारे कीवर्ड्स आ गए। जो भी कीवर्ड आप यूज करना चाहते हो यूज कर सकते हो, जो भी आपको काटने हैं काट सकते हो। यहां से एक दो रिमूव करके आप क्या कर सकते हो ना, उनकी जगह अपने चैनल का नाम ऐड कर सकते हो। ये एक बेस्ट तरीका है टैग्स को डालने का। यहाँ पे I agree कर दो, यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन आ जाएगा, कॉपी करके आप सीधा यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अब देखो जो th step है ना, जिससे आप अपने Views को इंक्रीज कर सकते हो बहुत ही इजीली तरीके से, वो है अपनी Video का इंट्रो अच्छा करके। इंट्रो क्या होता है, आपकी Video जब भी आप स्टार्ट करते हो, आपकी Video की जो पहली 30 सेकंड होती है ना, वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। और अगर मैं shorts की बात करूं ना तो पहली 5 सेकंड बहुत ही ज्यादा जरूरी होती है। उसको क्या बोलते हैं ना, हम हुक बोलते हैं कि हम अपनी स्टार्टिंग में ही व्यूअर को ऐसी क्या बात बोले जिससे वो व्यूअर रुक जाए, वो अपनी Video को छोड़ के ना भागे। अगर आपकी Video के अंदर बहुत सारे व्यूअर्स आए, जैसे हमारी Video देखते हैं, हमने एक ये 500 सब्सक्राइबर्स के ऊपर अपडेट के ऊपर एक Video बनाई थी। इस Video में अगर आप देखोगे ना, एवरेज व्यू ड्यूरेशन हमारा आ रखा है 1 मिनट 21 सेकंड, इतना ज्यादा नहीं आया। मैं घर पहुंच गया था यार रक्षाबंधन पे, तो हमने ये Video बनाई थी घर से। लेकिन इस Video का जब आप देखोगे ना कि पहली 30 सेकंड में कितने लोग इस Video को देख रहे हैं, तो 62% परसेंट लोग इस वीडियो की स्टार्टिंग की 30 सेकंड है ना उसमें जुड़े हुए हैं, ज्यादा लोग भाग के नहीं गए हैं। अब आपकी वीडियो में ये नंबर कितना भी हो सकता है, क्या पता ये नंबर आपकी वीडियो में 40% हो, 30% हो। आपको इसको इंप्रूव करना है कि आपकी वीडियो के जो स्टार्टिंग पार्ट है ना उससे लोग एंगेज हो जाएं। आप अपनी वीडियो का थोड़ा ब्रीफ दे दो पहली 30 सेकंड में कि इस वीडियो में आप क्या बताने वाले हो, या फिर आप अपने थंबनेल के साथ कनेक्ट कर सकते हो। मैं आपको एक बेस्ट टिप बता रहा हूं ना, हरदम अपने थंबनेल को वीडियो बनाने से पहले प्लान करो। वीडियो बनाने से पहले अपना थंबनेल प्लान करो कि भाई मेरे को ये थंबनेल चूज करना है, ये वीडियो चूज करनी है। और एक चीज और बता दूं भाई, कैटेगरी जो होती है ना चैनल की वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। आप अपनी चैनल की कैटेगरी कैसे चूज कर सकते हो ना, आप अपने कंपटीशन के चैनल देखो कि आपको जिस तरीके का चैनल ग्रो करना है उसी तरीके का चैनल और किसका है और उस चैनल की कैटेगरी क्या है। आपको चैनल की कैटेगरी आसानी से मिल जाएगी, सोशल ब्लेड पे भी दिख जाती है और वैसे भी आप इजीली ढूंढ सकते हो कि भाई चैनल की कैटेगरी क्या है। और यूट्यूब पे जो मेन मेन कैटेगरी चलती है ना वो क्या है, एंटरटेनमेंट है, एजुकेशन है, पीपल एंड ब्लॉग है। अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आए ना तो आप एजुकेशनल कैटेगरी चूज कर लेना, उसमें आपकी वीडियोस बेस्ट परफॉर्म करेंगी। अगर आप लोगों को कुछ सिखा रहे हो, अगर आप एंटरटेनमेंट कर रहे हो, डांस कर रहे हो, तो आप एंटरटेनमेंट वाली कैटेगरी में जा सकते हो। अगर आप इंफॉर्मेशन देते हो तो एजुकेशन वाली कैटेगरी सही है। दोस्तों ये फोर्थ टिप है ना, ये बहुत ही जबरदस्त टिप है क्योंकि इसमें आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी, यूट्यूब का एक काला सच पता चल जाएगा। मैं जो अभी आपको बता रहा हूं, मैं आपको बताता हूं यूट्यूब पे जब आप काम करोगे ना तो आपके दिमाग में यूनिक आइडियाज आएंगे, नए नए आइडियाज आएंगे कि यार मैं इस पे भी टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, इस टॉपिक पे भी वीडियो बनाऊं। कुछ टॉपिक्स चलेंगे नहीं, कुछ टॉपिक्स अच्छे चलेंगे, अच्छे लोग एंगेज करेंगे, अच्छे views आएंगे। लेकिन उसके बाद क्या होगा ना, मैं आपको बताता हूं। यहां पे हमने एक वीडियो कवर की, गुड न्यूज, अब शॉर्ट से पूरे होंगे 4000 घंटे। हमारी वीडियोस पे अगर आप views देखोगे ना इतने ज्यादा नहीं आ रहे थे, जैसे लास्ट वाली वीडियो पे भी 46,000 views आए थे, लेकिन इस वीडियो पे ज्यादा views आ गए। और ये टॉपिक भी यूनिक था यार, टॉपिक भी बहुत अच्छा था कि यार इस टॉपिक पे तो वीडियो बनानी ही चाहिए। तो हमने इस वीडियो को बनाया, सोचा कि हाँ यार रिलेटेड वीडियो से ऐड करके आप अपने YouTube channel को ग्रो कर सकते हो। और पता है हमारी इस वीडियो को किसने कॉपी किया? आपको दिख रहे होंगे जो मनोज दे है ना, उन्होंने हमारी इस वीडियो कॉपी किया। दो दिन में एक लाख उनसठ हजार views आ गए। गुड न्यूज, चार हजार आवर्स वॉच कंप्लीट, shorts बनाकर कंप्लीट करो। उसके बाद क्या हुआ ना, मैं अपने घर पे जा रहा था, सुबह सुबह रक्षाबंधन का दिन था, मेरे को पता चला कि यार 500 सब्सक्राइबर से अब YouTube channel मोनेटाइज होगा। और ये वाली चीज जब बाहर वाली कंट्रीज में ऑन थी, अब इंडिया में भी आ चुकी है। तो मैंने सबसे पहले वीडियो बनाई और इस पे देखो, सबसे पहले वीडियो बनाने के बाद भी 24,000 views आए। और ये वीडियो हमने 5 दिन पहले बनाई थी। और यहां पे देखो मनोज दे एक दिन पहले वीडियो बनाई, 2,53,000 views. तो यार ये चीज होती है, आपके साथ भी ये चीज होगी कि आप जो भी टॉपिक चूज करोगे, आप अपना यूनिक टॉपिक भी चूज करोगे ना, उस पर और कोई वीडियो बना लेगा। आपसे ही जो बड़े क्रिएटर्स हैं, जिनके ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, जिनके लोग ज्यादा जानते हैं जिनको, वो पहले वीडियो बना लेंगे, या आपका ही कॉपी करके कोई भी एक टॉपिक पे वीडियो बना देंगे, उनकी वीडियो पे ज्यादा views आएंगे। यार इस चीज को है ना कभी भी दुखी होके मत सोचना कि भाई यार वो मेरा टॉपिक चूज कर रहा है, मैंने वीडियो बनाई थी, मेरी वीडियो वायरल होगी, अब वो भी मेरे टॉपिक पे वीडियो बना रहा है। मैं आपको बताता हूं, YouTube पे ग्रो होने का ये डार्क ट्रूथ है, क्योंकि भाई जिन वीडियोस पे ज्यादा views आ रहे हैं, आप एक साइकोलॉजी समझो। एक Video है जिसपे 100 के views आए हुए हैं, एक Video है 200 views आए हैं। इस चीज से आप साफ साफ समझ सकते हो कि भाई इस Video पे है ना एक लाख लोगों ने क्लिक किया है। एक लाख लोगों ने जब क्लिक किया ना तभी तो इस पे इतने ज्यादा views आए। इस Video पे सिर्फ 200 लोगों ने ही क्लिक किया है। तो मतलब चीज साफ साफ है कि जिन वीडियोस पे ज्यादा views है मतलब उन टॉपिक्स पे लोग ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं और उन थंबनेल्स पे भी ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं जो उन्होंने उस थंबनेल पे लिखा हुआ है। तो ये वाली चीज आप भी ट्राई करो। और किसी भी यूट्यूबर ने अगर कोई बढ़िया सा थंबनेल बना रखा है, आपको लगता है कि यार ये इंफॉर्मेशन मैं अपने तरीके से बहुत ही अच्छे तरीके से लोगों को समझा पाऊंगा, तो वो चीज समझाओ। यूट्यूब भी वैल्यू करता है उन लोगों को जो यूनिक आइडियाज को ढूंढ के लेके आते हैं, अच्छे आइडियाज पे वीडियोस बनाते हैं। यहाँ पे जो पॉइंट निकला है ना हमारा, वो किसका निकला है, सीटीआर, कि आपको अपनी वीडियोस की सीटीआर इंक्रीज करनी है अगर आपको व्यू चाहिए तो। आप अपनी 30 सेकंड में लोगों को अच्छे तरीके से एंगेज कर लोगे और उसके साथ साथ आपकी सीटीआर भी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि सीटीआर अच्छी होगी ज्यादा लोग क्लिक करेंगे। आपके कौन से थंबनेल पे सीटीआर ज्यादा आएगी, इसके दो ही तरीके हैं। एक तरीका यह है कि पहले से जो चलता हुआ आ रहा है इतने सालों से उसी को यूज करो, उस पर आपके भी views आ जाएंगे, आपके Video पे भी लोग क्लिक करेंगे। एक तरीका यह है आपका दिमाग जो बोल रहा है, आपको जो यूनिक आइडिया आ रहा है उस पर एक्सपेरिमेंट करो कि काश ये Video चल जाए या फिर नहीं चलेगी तो हम नई Video बना लेंगे। तो इस तरीके से एक्सपेरिमेंट करने से कभी मत डरो। यार लव you है आप सब लोगों को। मैंने लास्ट Video में ये पूछा था कि क्या हम ये मोटिवेशनल स्टोरीज अपनी Video के लास्ट में ऐड करें, तो यार आप लोगों ने कितने भर भर के कमेंट किए हैं ना, इतने ज्यादा कमेंट्स आए हैं उस Video पे कि भाई मोटिवेशनल चीज ऐड करो, क्योंकि हम है ना यार डिमोटिवेट हो जाते हैं यूट्यूब पे वीडियोस डालते डालते कि हमारी वीडियोस पे views नहीं आते हैं। तो जो मोटिवेशनल स्टोरीज आप बताते हो ना वो बहुत ही एंटरटेनिंग रहती है। तो आज भी मैं एक Motivational Story लेके आया हूं और वो स्टोरी है ना बहुत ही जबरदस्त है। उस स्टोरी को सुनने से पहले आपसे एक ही चीज मांगता हूं, आप लोगों से ही मांगता हूं। पहले जो मैं इंफॉर्मेशन देता हूं ना यूट्यूब की, उसके लिए तो मैं कुछ भी आपसे मांगता भी नहीं हूं कि हाँ भाई आप सिर्फ सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको वो नोटिफिकेशन मिल जाए, आप वो Video वॉच कर पाओ। लेकिन जो हमारी Motivational Story होती है ना, उसके लिए आज हम जो टारगेट रखने हैं ना, तीन हजार लाइक्स का टारगेट है। मेरे को पता है यार आप बहुत जल्दी कंप्लीट कर दोगे। फिर भाई रहते हैं भाई ये ऑफिस में डेली इनका जो रूटीन रहता है ना, उसी रूटीन से ये ऑफिस जाते हैं और उस रूटीन से ऑफिस जाने के बाद इनको सुबह दस ग्यारह बजे ही एक कॉल आती है और वो कॉल इनके पापा की रहती है। और इनके पापा की जैसे ही कॉल आती है इनको ग्यारह बारह बजे, इनके पास फोन पे पापा की आवाज आती है। इनका पापा बोलते हैं बेटा मैं हॉस्पिटल में हूं, जल्दी एक बार हॉस्पिटल आ जा। अब आप समझ सकते हो इस बंदे की क्या सिचुएशन होगी। ये जल्दी से क्या करता है ना, वहां से ऑफिस से निकलता है, अपने मैनेजर को जिसको भी इसको बताना होता है बता के कि भाई मेरे पापा की तबीयत खराब है, मैं जा रहा हूं अपने पापा के पास। ये बंदा जल्दी जल्दी करके, अब ये बताओ जिनके पापा की तबीयत खराब हो और पापा का फोन आ जाए हॉस्पिटल से बिना बताए, यार इनको तो पता भी नहीं है कि पापा हॉस्पिटल में चले गए हैं, और हॉस्पिटल से इनके पास फोन आता है, ये बहुत ही जल्दी करके है ना वो हॉस्पिटल ढूंढते हैं और उस हॉस्पिटल तक पहुंचते हैं। जैसे ये हॉस्पिटल पहुंचते हैं ना, इसके पापा इसको मिलते हैं और इसके पापा इससे मिलने के बाद डॉक्टर्स को बोल देते हैं कि भाई आप दो मिनट के लिए बाहर चले जाओ, मेरे को मेरे बेटे से कुछ पर्सनल बात करनी है, बहुत ही जरूरी बात करनी है, और ये जरूरी बात क्या है ना, ये अभी आपको पता चलेगी। ये लड़का अपने पापा से पूछने लगता है कि पापा क्या हो गया, इतनी जो आपने इतनी जल्दी में मेरे को बुलाया, क्या आप ठीक हैं, आपकी तबीयत ठीक है? तो इसका पापा बोलता है कि भाई देख, मेरे तो कुछ ही टाइम बचा हुआ है मेरा, लेकिन मैं तेरे को एक आज बात समझाने वाला हूं और इस बात को आप लोग भी गौर करना कि ये बात क्या है। इसका पापा इसको एक घड़ी देते हैं और इस घड़ी को देके बोलते हैं ना कि भाई तेरे दादाजी ने मेरे को एक घड़ी दी थी, इस घड़ी को तू लेके जा और एक बार ज्वेलरी वाली शॉप पे चला जा और वहां पे इसका रेट पूछ के आ कि कितने में लेंगे वो। इसका लड़का बोलता है पापा यार आपकी तबीयत इतनी खराब हो रखी है और आप मेरे को अपने से दूर जाने के लिए बोल रहे हो कि भाई तू एक बार ज्वेलरी शॉप पे चला जा, मैं नहीं जा रहा। लेकिन इसका पापा इसको प्रेशर करता है कि बेटा ये मेरी आखिरी इच्छा है, प्लीज तू एक बार ज्वेलरी शॉप पे जा और इस घड़ी का एक बार दाम पूछ के आ। ये बंदा क्या करता है ना, जल्दी से जल्दी ज्वेलरी शॉप ढूंढता है आसपास की और उसको एक दो किलोमीटर में एक ज्वेलरी शॉप मिल जाती है। उस पर पहुंचने के बाद वो उनसे बोलता है कि भाई ये ज्वेलरी शॉप में कि भाई ये घड़ी है, इस घड़ी को आप कितने रुपए में लोगे, और वहां से वो रेट पूछ के अपने पापा के पास वापस आ जाता है। वो जैसे ही वापस आता है उसके पापा पूछते हैं उससे कि हाँ भाई कितने रुपए की घड़ी बताई। वो बोलता है कि पापा दो हजार रुपए बता रहे हैं कि दो हजार रुपए में हम इस घड़ी को ले लेंगे। उसके पापा उसको फिर से बोलते हैं कि भाई अब तू इस घड़ी को ले और एक बार है ना पॉन शॉप पे चला जा, मतलब जो लोग पुरानी चीजें लेते हैं ना उन लोगों के पास जा और उनसे पूछिए घड़ी कितने मिलेंगे। अब वो फिर से बोलता है कि यार पापा आपकी तबीयत इतनी खराब हो रखी है, आप प्लीज मेरे को अपने पास रहने दो। तो उसके पापा बोलते हैं बेटा जब तक तू वापस नहीं आएगा ना मेरे को कुछ नहीं होने वाला, मैं बिल्कुल ठीक हूं, लेकिन तू इस घड़ी को लेके एक बार जल्दी से किसी पुरानी दुकान पे जा जो पुराने सामान लेते हैं। ये बंदा जल्दी करके एक पुरानी सामान वाली शॉप पे जाता है और उस सामान वाली शॉप पे उस घड़ी को बोलता है कि भाई ये घड़ी मैं बेचना चाहता हूं, आप कितने रुपए में लोगे? वो बोलेंगे कि यार ये तो दो सौ रुपए की घड़ी ले सकते हैं क्योंकि इसका वजन इतना है तो दो सौ रुपए में ही हम इसको ले पाएंगे। अब वो बंदा फिर से वापस आता है और अपने पापा से बोलता है कि पापा मैं उस दुकान पे भी गया और वो दुकान वाले तो इसको सिर्फ दो सौ रुपए में ही ले रहे हैं, वहां पे हम ज्वेलरी वाले को ही बेच देंगे ना अगर ये बेचनी है, हमारे पास पैसे नहीं है तो अगर हॉस्पिटल में पैसे देने के लिए। उसके पापा बोलता है नहीं नहीं नहीं, तू एक बार और जा और अब तू इस घड़ी को लेके म्यूजियम में जा। जैसे ही वो उस घड़ी को लेके म्यूजियम में पहुंचता है और म्यूजियम में जाने के बाद वो उन लोगों को ये घड़ी दिखाता है तो जल्दी से जल्दी करके वो अपने पापा के पास वापस आता है। एक चीज बोलता है कि पापा इस घड़ी का प्राइस इतना ज्यादा था, ये घड़ी का जब मैं म्यूजियम में लेके गया वो मेरे को बोले कि हम इस घड़ी का आपको दो लाख रुपए देंगे। बंदा शौक हो जाता है बिल्कुल कि भाई दो लाख रुपए की घड़ी। यार उसके पापा उसको बोलते हैं कि बेटा सुन, तेरी वैल्यू वही करेगा जिसको तेरे बारे में पता होगा, किसी और की बातों में आके तू अपने आप को नीचा मत समझ कि किसी ने बोल दिया कि भाई तू तो सिर्फ दो सौ रुपए का है या दो हजार रुपए का है तो तू उन दो हजार दो सौ पे लिमिट हो गया कि भाई अब दो हजार दो सौ के बीच में क्या मेरे को पच्चीस सौ मिल जाए मैं खुश हूं। तो उस चीज पे खुश नहीं होना है, कभी भी अपने आप को लिमिट नहीं करना है, क्योंकि तेरी वैल्यू तभी पता चलेगी ना जब तू सही लोगों के पास पहुंचेगा, ऐसे लोगों के पास पहुंचेगा जिसको तेरे टैलेंट की वैल्यू रहेगी। इन क्या है, अगर आप अपनी खुद की सेल्फ वर्थ, मतलब सेल्फ रिस्पेक्ट भी बोल सकते हो, सेल्फ वर्थ भी बोल सकते हो कि भाई आप कितने महंगे हो, भाई अपना जो लाइफ का कैलकुलेटर है ना वो लोगों को देना छोड़ दो कि भाई लोग तेरे को नहीं बताएंगे भाई कि भाई तू क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता है। अपना कैलकुलेटर अपने हाथ में लेके रख, कोई ये नहीं बताएगा कि भाई तू तो है ना बीएससी कर पाएगा बस, ये तेरे तो सत्तर परसेंट मार्क्स आएंगे बस, तेरी वीडियो पे तो तेरे सब्सक्राइबर तो हजार हो जाए ना वो बहुत है। नहीं भाई, तू उनको कैलकुलेटर दे क्यों रहा है? वो कौन होते हैं तेरी लाइफ को बताने वाले? भाई तेरे अंदर इतनी पावर है ना, तेरे अंदर इतना जज्बा है ना कि तू जिंदगी में जो चाहे ना वो पा सकता है। लेकिन इसी चीज से ना एक बात आती है कि don't settle for anything else. भाई अपने आप को है ना एक जगह पे सेटल मत करो। अगर आपके पास अभी आप दो हजार रुपए कमाते हो या एक हजार रुपए कमाते हो ना, तो इस पे सेटल मत हो, इस पे भाई बैठ मत जा कि भाई दो हजार रुपए ही मिल रहे हैं बस वो मेरे लिए बहुत है। नहीं भाई बहुत नहीं है, तेरी वैल्यू बहुत ज्यादा है, तू दो हजार करोड़ का बंदा है, लेकिन तू उस दो सौ रुपए के चक्कर में क्यों पड़ रहा है ना। अपनी वैल्यू इंक्रीज कर, किसी और के हाथ में कैलकुलेटर देना बंद करो। लोग नहीं बताएंगे तुम्हें क्या करना है। भाई मेरी जिंदगी में मैं खुद डिसाइड करूंगा मैं क्या करना चाहता हूं। कि भाई तुम है ना जीतने के लिए पैदा हुए हो, तुम हारने के लिए पैदा नहीं हुए। हरदम कम बोलो, आपके जो रिजल्ट्स है ना वो अपने आप लोगों को शो कर देंगे आप जिंदगी में क्या कर रहे हो। Thank you so much, love you all. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी ना तो एक लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो को शेयर कर देना। Love you all, tata, bye bye.